पहले तो आपको चैनल को धन्यवाद और आपके जितने भी फॉलोवर है उसको झारखंडी जोहार। हमें तो ऐसा लग रहा है कि इस बार राष्ट्रीय आदिवासी दिवस जो पूरे संगठन, पूरे देश या झारखंड में सभी संगठन के लोग अपने स्तर से बना रहे हैं, हमें लगता है कि इस साल कार्यक्रम नहीं कर कर जितने भी झारखंड में घटना हुआ है उसका शोक सभा बनाना चाहिए। आज देख लीजिए कि मणिपुर में जिस तरह से आदिवासी महिला के साथ घटना घटी या झारखंड में आए दिन मर्डर हो रहा है, अभी सुभाष मुंडा जी का मर्डर हुआ हाल फिलहाल में, और कितने आदिवासी के साथ शोषण हो रहा है। हमें लगता है कि इस बार तमाम आदिवासी को शोक सभा इसको बनाना चाहिए। ये खुशी इस बार इजहार नहीं करना चाहिए कि हमें लगता है कि जितने भी झारखंड में घटना घटा है, हमें एकजुट होकर उन परिवार के पास जाना चाहिए, उनको दिलासा देना चाहिए। इसी में भाईचारगी और एकता मजबूत होगा। और राष्ट्रीय आदिवासी दिवस तो हर साल आएगा, मगर घटना जिस प्रकार से घटी है पूरे झारखंड में या पूरे देश भारत में, हमें लगता है कि जिस जगह में जो भी संगठन चलता है पूरे भारत देश में, सभी संगठन को एकजुट होकर उन परिवार के पास जाना चाहिए और सांत्वना देना चाहिए और एकजुट होना चाहिए कि आने वाले दिनों में इस तरह का घटना आदि आदिवासी के साथ ना हो। अब पूरा देश के आदिवासी को मैं आग्रह करूंगा कि एकजुट होने का अब समय आ गया है। एकजुट होकर अपने हक, अधिकार, परंपरा, रीति रिवाज, पूजा प्रगति को बचाने के लिए एकजुट हों और मुंह तोड़ जवाब देने के लिए केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार को जवाब देने के लिए एकजुट हो। यही कह के मैं अपनी बात को समाप्त करता हूँ। मेरा नाम है वह सूरज टोप्पो, सरना सदान मूलवासी मंच के अध्यक्ष।
JHARKHAND KI AAWAZ YouTube news channel को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि हम हैं आपकी आवाज।